YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
वहीं सुप्रीम कोर्ट की फटकार के बाद सीएम jairam thakur ने कहा कि प्रदेश सरकार पूरी तरह से सुप्रीम कोर्ट और एनजीटी के आदेशों का पालन करेगी। वहीं इस मामले पर कांग्रेस ने सरकार को भी घेरा है।
देखिए, एक बात को बड़ा स्पष्ट करने की आवश्यकता है। ये इलीगल कंस्ट्रक्शन जो है, अनऑथराइज कंस्ट्रक्शन जिसको हम कह रहे हैं, जिसका जिक्र सुप्रीम कोर्ट, एनजीटी बार बार कर रहे हैं, वो दो महीने या तीन महीने के कार्यकाल में नहीं हुई है। ये पूर्व जब सरकार थी उस वक्त वो लोग कहाँ थे और उस वक्त बेरोक टोक ये सारा काम चलता रहा। इस दृष्टि से ये परिस्थिति निर्मित हुई है। मैं उसमें ज़्यादा भी कहना नहीं चाहता हूँ क्योंकि माननीय उच्चतम न्यायालय और एनजीटी के आदेश के मुताबिक हम सारी चीज़ को लेकर के कार्रवाई कैसे करनी है उस सारी पर विचार कर रहे हैं। लेकिन जो इस बात को लेकर के राजनीतिक दृष्टि से अनावश्यक बातें करने की कोशिश कर रहे हैं, मैं उनसे इतना ही कहना चाहता हूँ।
लेकिन ये सुप्रीम कोर्ट ने कहा है।
हाँ, सुप्रीम कोर्ट ने कहा है इसमें मैं राजनीतिक लोग जो आज सब जगह जा कर के पुतले फूंक रहे हैं, वो सारी चीज़ें कर रहे हैं, महामहिम राज्यपाल को मिल रहे हैं, मैं उनका जिक्र कर रहा हूँ। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने जो बात कही है इस बात से हम सहमत हैं। जो गलत हुआ है नहीं होना चाहिए था और अब जो है हमारी सर, सरकार आने के पश्चात जो, जो भी आदेश सुप्रीम कोर्ट के, एनजीटी के जो भी आदेश होंगे, हम सख्ती से उस पालन करेंगे।
प्रदेश में कानून व्यवस्था का बुरा हाल है। सरकार सुप्रीम कोर्ट के आदेशों की अनुपालना भी पूरी ठीक ढंग से नहीं करवा पा रही है। जिस तरह से एक अधिकारी की मौत हुई है और पहली बार ये हिमाचल प्रदेश के इतिहास में किसी सरकारी अधिकारी की हत्या हुई है और सरकार सोई हुई है। निश्चित तौर पर सुप्रीम कोर्ट ने भी अब मान लिया है कि प्रदेश में कानून का शासन लगना चाहिए। उनका कहने का मकसद है कि प्रदेश में कानून नाम की कोई व्यवस्था नहीं है। ये उनके कहने की दिशा, जो उनके ऑर्डर आए हैं उसके अनुसार ऐसा प्रतीत होता है।